Demat account open करना है अपस्टॉक में, डॉक्यूमेंट्स क्या लगेंगे, प्रोसेस क्या रहेगी, कोई दिक्कत आई तो अकाउंट ओपनिंग चार्जेस क्या रहेंगे, क्या कोई ऑफर चल रहे हैं, लिंक कहाँ मिलेगी, इन सारे सवालों के जवाब मैं आज आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं अपस्टॉक की डीमैट अकाउंट की प्रोसेस step-by-step. आप स्क्रीन पर रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स देख सकते हैं, जैसे कि PAN card, Aadhaar card, cancel cheque, 6 month bank statement आपको F&O के लिए लगेगा। जैसे ही आप अपस्टॉक के इस पेज पर आ जाते हैं तो सबसे पहले आपको अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पे एंटर करना होगा। उसके बाद आपको आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना होगा। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आप सेंड OTP करें। जैसे ही आप सेंड OTP करते हैं, कुछ ही मिनटों में ये OTP आपको आपके मोबाइल नंबर पर मिल जाएगा। ये OTP आपको एंटर your OTP की जगह पर डालना है और साइन अप कर देना है। जैसे ही आप OTP enter करके साइन अप कर देते हैं, अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। अब आपको अपनी बेसिक डिटेल्स यहाँ डालनी होगी, जैसे कि पैन कार्ड नंबर और डेट ऑफ बर्थ। ये दोनों डिटेल्स डालने के बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक कर दें।
अब आपको आगे पूछी गई जानकारी step by step click करते जाना है, जैसे कि gender, marital status,
Annual income, trading experience आपका कितना है, आप पॉलिटिकली एक्सपोज्ड है या नहीं है, आपका ऑक्यूपेशन क्या है। इसके बाद आपको टैक्स का डिक्लेरेशन भी क्लिक करना होगा। जैसे आप स्क्रीन को नीचे ड्रैग करेंगे, आपको टैक्स की जानकारी कुछ इस तरह पूछी जाएगी। इसका आंसर जो भी हो, येस या नो, उस पर क्लिक कर दे। स्क्रीन को फिर से थोड़ा ड्रैग कर ले और नीचे जो डिक्लेरेशन के बॉक्स है उसमें क्लिक कर दे और उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर दे। आगे आपको ट्रेडिंग प्रेफरेंस पूछी जाएगी, जैसे कि आप जिसमें भी ट्रेड करना चाहते हैं, जैसे कि इक्विटी, कमोडिटी, करेंसी, F&O। इसके साथ ही आपको इस पेज पर ट्रेडिंग चार्जेस के बारे में भी जानकारी मिल जाएंगी। आप इसे ध्यान से पढ़ लें और नेक्स्ट पर क्लिक कर दें।
अगर कंपनी के कोई ऑफर्स चल रही होंगी तो उसका पॉपअप भी आपको इस पेज पर आ जाएगा। इस पेज पर आपको आपके बैंक अकाउंट डिटेल्स पूछी जाएंगी, जैसे कि अकाउंट होल्डर का नेम, आपका bank account number, IFSC code, ये सारी डिटेल्स आपको डालनी होगी। आप जो भी बैंक इस अकाउंट से लिंक कराते हैं, आपका पे इन और पे आउट इसी बैंक से होगा। जब पूछी गई बैंक डिटेल्स पूरी तरह कंप्लीट हो जाए तो आप नेक्स्ट पर क्लिक करें। तो नेक्स्ट पेज जो है वो डॉक्यूमेंट्स अपलोड का होगा। यहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, जैसे कि सिग्नेचर, एक वाइट पेपर पर साइन करके उसकी फ़ोटो लेके या फिर आप सामने सामने फ़ोटो लेके अपलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको आपकी फ़ोटो अपलोड करनी है या फिर आप डायरेक्ट टेक पिक्चर पर क्लिक करके डायरेक्ट फ़ोटो निकाल सकते हैं और अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आपको आपकी लोकेशन शेयर करनी होगी। अगर आप अपने दोस्त या रिलेटिव को अकाउंट ओपनिंग के लिए रेफ़र करते हैं तो आप इसके साथ साथ अर्न भी कर सकते हैं। नेक्स्ट आपको आपका ईमेल एड्रेस यहाँ डालना होगा और गेट OTP पे क्लिक करना होगा। जब ये OTP आपको मिल जाए, ये OTP आपको आपके ईमेल एड्रेस पर मिलेगा ताकि आपका ईमेल एड्रेस जो है वो वेरीफाई हो जाए। जब आपको OTP मिल जाए तो OTP enter करें और नेक्स्ट पर क्लिक करें। अगर आप अभी अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको अकाउंट ओपनिंग फ्री है और लाइफ टाइम डिलीवरी भी फ्री है। जैसे ही आप इसे एक्सेप्ट करते हैं तो आपके सामने ये पॉपअप कंफर्मेशन का आ जाएगा। इसे कंटिन्यू कर दे। अब आपके सामने आधार OTP वाला पेज ओपन हो जाएगा। जैसे ही आप इसे क्लिक करते हैं तो इसे प्रोसेस होने में हो सकता है थोड़ा टाइम लगे। आपको एक सिक्योरिटी कोड आएगा जो मोबाइल नंबर आपने एंटर किया है उस पर। सिक्योरिटी कोड डालकर सबमिट कर दे। जैसे ही आप ये कोड डालकर सबमिट करेंगे तो नेक्स्ट पेज आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। इस पर आपको साइन now करना है, इस पर क्लिक कर देना है और ड्रैग करके अगर आप चाहे तो पूरा फॉर्म चेक कर सकते हैं कि आपकी डिटेल्स कहाँ पर क्या भरी गई है। अब आपके सामने ये लास्ट प्रोसेस वाला पेज आ जाएगा। इसमें आपको इस बॉक्स में क्लिक करना है और आपका आधार नंबर यहाँ पर डालना है। जब आप अपना आधार नंबर यहाँ पूरी तरह डाल दें तो उसके नीचे दिए गए सेंड OTP पर क्लिक करें।
ये OTP 10 minute तक वैलिड रहता है। हो सकता है कि कभी-कभी आपको ये OTP late मिले या ना मिले। ऐसा होने पर आप रिसेंट OTP कर सकते हैं। जब आपको OTP मिल जाए तो आप इसे एंटर OTP की जगह पर डाल दें और वेरीफाई OTP पर क्लिक करें। जब आपका OTP verify हो जाएगा, आपके सामने ये पॉपअप आएगा। नेक्स्ट आपके सामने ये इन्फॉर्मेशन आएगी कि आपकी एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हो चुकी है। आप यहाँ से डॉक्यूमेंट्स डाउनलोड कर सकते हैं। अगली प्रोसेस के लिए आपको अपना आधार कार्ड अपने साथ रखना है। जो प्रोसीड दिख रहा है उस पर क्लिक कर दे। दोस्तों, अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस में कभी-कभी चेंजेस होते रहते हैं। ये चेंजेस आपके KYC verify पर डिपेंड करते हैं। अगर आपका KYC verified है तो आपको डॉक्यूमेंट्स कम लगेंगे या फिर प्रोसेस कम लग सकती है। अगर आपका KYC verified नहीं है तो हो सकता है आपको एक दो प्रोसेस ज़्यादा करनी पड़ जाए। ये वाली प्रोसेस में आपसे आधार कार्ड अपलोड करने के लिए कहा जाएगा, तो आप आधार कार्ड फ्रंट और बैक दोनों ही अपलोड कर दें। अगर आप टैप टू अपलोड पर क्लिक करते हैं तो आप इसे डायरेक्ट फ़ोटो लेकर भी अपलोड कर सकते हैं। अगर आपको अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस में कोई दिक्कत आ रही है तो अपस्टॉक का आपको सपोर्ट रहेगा, साथ ही हमारा भी आपको पूरा सपोर्ट रहेगा। ऊपर दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। अगर आप ट्रेडिंग सपोर्ट चाहते हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर लिखें। अगली प्रोसेस जो है वो IPV की है। आपको जो सामने दिख रहा है रिकॉर्ड और सिलेक्ट वीडियो, इस पर क्लिक कर कर एक सेल्फ कैमरा ओपन होकर आप उसमें एक 10 सेकेंड का वीडियो रिकॉर्ड करके अपलोड कर दें। इस वीडियो में आपको आपका आधार कार्ड अपने साथ रखना है और वो सामने दिखाना है। आप इस वीडियो में जो व्यू सैम्पल IPV video दिख रहा है उस पर क्लिक करके सैम्पल वीडियो भी देख सकते हैं। जैसे ही IPV की प्रोसेस कंप्लीट हो जाती है, आपका अकाउंट प्रोसेस हो जाएगा। विद इन अ 1 डे आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। अकाउंट ओपनिंग की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है। साथ ही अपस्टॉक का जो एप्लीकेशन है उसका भी लिंक नीचे एप्लीकेशन में दिया गया है। आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उस पर क्लिक करके अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं।
तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारे जो भी आने वाले नए वीडियोस हैं उसका नोटिफिकेशन आपको पहले आ जाए। तो मिलते हैं दोस्तों हमारे अगले वीडियो में शेयर मार्केट की कुछ और जानकारी के साथ। Thanks for watching.